हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी को पता होगा कि 2023 में आपका बोर्ड का एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है। फ्रेंड्स, यहाँ हम कक्षा 10 का math से एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन हर साल पूछता है। तो फ्रेंड्स, आपके सामने प्रश्न है कि चित्र में त्रिभुज एबीसी के आधार बीसी के समांतर रेखाखंड पीक्यू खींचा गया है। यदि PQ अनुपात BC equal to एक संबंध तीन हो तो AP और PB का अनुपात होगा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या पूछा है फ्रेंड्स, AP और PB का अनुपात। फ्रेंड्स, ये, ये क्वेश्चन इतना इम्पोर्टेंट है कि आपका 2019, 2020 एवं 2022 में ये क्वेश्चन आ चुका है, तो संभावना है कि आपका 2023 में भी ये क्वेश्चन आने की। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को देखते हैं। फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे कहा है कि आधार जो BC है आपका PQ के समांतर है। तो फ्रेंड्स जब BC PQ के समांतर है तो यहाँ पे एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि जब दो समांतर रेखा होता है, ठीक है, इस तरह इसको एक तिर्यक रेखा काटता है तो इसके जो संगत कोण होता है, यानी ये कोण इस कोण के बराबर होता है, इसको बोलते हैं संगत कोण। तो इस चीज़ को बस आपको यहाँ पे ध्यान देना है। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स देखिए, अब यहाँ पे क्या है आपका कि PQ जो है BC के समांतर है। ठीक है, तो इसका मतलब हुआ कि ये तिर्यक रेखा काट रहा है तो ये कोण इस कोण के क्या होगा, बराबर होगा। इसका नाम दे देते हैं एक, यहाँ पे दे देते हैं दो। इसी तरह कोण Q जो होगा कोण C के बराबर होगा, इसका नाम दे देते हैं तीन और इसका नाम दे देते हैं चार। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे दो त्रिभुज है, तो इन त्रिभुजों का हम क्या करते हैं, नाम लिख लेते हैं। पहले यहाँ पे लिखते हैं हल, यहाँ त्रिभुज का नाम लिखते हैं, कौन कौन सा त्रिभुज बन रहा है आपका, त्रिभुज A P Q, A P Q तथा त्रिभुज A B C, A B C. देखिए फ्रेंड्स आपको पता होगा कि देखिए कोण एक जो है कोण दो के बराबर है, कोण एक जो है कोण दो के बराबर है, किस नियम से, ये संगत कोण है, कौन, कौन सा है कोण, संगत कोण। ठीक है, इस नियम से बराबर है। इसी तरह कोण तीन जो है कोण चार के बराबर है, किस नियम से, संगत कोण के नियम से। और इसमें ये क्या है, कोण दोनों त्रिभुज में देखा जाए तो ये कोण जो होता है कोण ए दोनों त्रिभुज में उभयनिष्ठ है, यानी कोण ए क्या है दोनों त्रिभुज में क्या है, उभयनिष्ठ। ये क्या है, उभय, उभयनिष्ठ। देखिए इससे फायदा क्या होगा अभी आपको समझ में आएगा। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स ये उभयनिष्ठ होगा तो आपको जो होता है एंगल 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 समरूपता से, समरूपता से, इसका मतलब हुआ कि एंगल, देखिए एंगल हुआ, एंगल हुआ, एंगल हुआ, यानी तीनों के दोनों त्रिभुज में ये कोण क्या है बराबर है, तो एंगल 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 समरूपता से त्रिभुज क्या होगा, ए पी क्यू सर्वांगसम होगा, समरूप होगा त्रिभुज ए बी सी के। देखिए अब जब ये समरूप हो जाता है तो आपको पता होगा कि जब दो त्रिभुज समरूप होता है तो उसमें भुजाओं का अनुपात क्या होता है, बराबर होता है। तो देखिए यहाँ पे इस त्रिभुज का नाम लेते हैं ए पी, ए पी बटा के ए बी, ये भुजा बराबर किसके होगा, ए क्यू बटा के ए सी, यहाँ पे हो जाएगा ए सी बराबर, इसी तरह होगा पी क्यू अपान बी सी। ठीक है, देखिए जब दो त्रिभुज सर्वांगसम होता है तो उसमें भुजाओं का अनुपात क्या होता है, उन दोनों त्रिभुज के भुजाओं का अनुपात बराबर होता है। अब यहाँ पे सवाल थोड़ा सा देख लेते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे दिया है पी क्यू बटा के अनुपात को इसी तरह लिखते हैं, पी क्यू बटा के बी सी इक्वल टू एक बटा के तीन। यहाँ पे देखिए पी क्यू बटा के कहाँ पे आपका है, देखिए यहाँ पी क्यू, पी क्यू बटा के बी सी का मान कितना दिया, एक बटा के तीन, तो यहाँ पी क्यू अपान बी सी का मान कितना दिया, एक बटा के तीन। आपको फ्रेंड्स ज्ञात क्या करना है ये भी आप ध्यान दीजिए, ए पी और पी बी का मान ज्ञात करना है, ए पी और पी बी का मान जब ज्ञात करना है तो इसका मतलब हुआ कि आपको इसको लेकर चलना पड़ेगा, ए पी अपान ए बी। देखिए पी क्यू अपन बी सी का मान कितना दिया, एक बटा के तीन के, इसका मतलब होता है कि ए पी अपन ए बी का मान भी एक बटा के तीन है, ए क्यू अपन ए सी का मान भी एक बटा के तीन है, पी क्यू अपन बी सी का मान भी एक बटा के तीन है। हमको जो ज्ञात करना रहता है उसी भुजा को लेकर चलते हैं, तो हमको ए पी और ए बी ज्ञात करना है। तो ए पी क्या है आपका, ए पी अपन ए बी का मान किसके बराबर, एक बटा के तीन के बराबर है। देखिए फ्रेंड्स इसके बराबर हो गया तो इसका मतलब क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए। इसका मतलब होता है कि ए पी का मान एक है और ए बी का मान एक है। इसका मतलब यहाँ पे लिखते हैं, देखिए ए पी, देखिए यहाँ पे यानी इसका मान कितना हुआ आपका एक, ए बी का मान कितना है यहाँ पे तीन, तो ए बी का मतलब होता है कि यहाँ से लेके यहाँ तक ये क्या है आपका ए बी है, और इसका मान कितना दिया है तीन दिया है। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करना है यहाँ पे कि यहाँ पे आपको ज्ञात क्या करना है कि ए पी ज्ञात करना है, जो ए पी का मान पता चल गया है। अब पी बी ज्ञात करना है, पी बी का मतलब क्या हुआ, ये पी बी, तो ये पी बी ज्ञात करना है यानी इसका मान ज्ञात करना है, तो कैसे ज्ञात करेंगे, देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक कितना है आपका तीन है, और यहाँ से लेके यहाँ तक एक है। तो ये बताइए कि आपको पी बी ज्ञात करना रहेगा तो तीन में से एक घटा देंगे तो ये पता चल जाएगा, तो तीन में से एक घटाएंगे तो कितना हो जाएगा दो, यानी पी बी पता चल गया आपका दो। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आपको पी बी ज्ञात करना है तो पी बी आपका आया है A B minus A P, यानी यहाँ पे आपका ए बी का मान है तीन और ए सी का मान है एक, यहाँ पता चल गया दो। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे सवाल में आपसे कहा है इसका अनुपात ज्ञात करने के लिए, क्या ज्ञात करने के लिए, अनुपात। देखिए अनुपात कैसे लिखेंगे, ए पी अनुपात पी बी, पी बी। देखिए ए पी का मान कितना आपका है, ए पी का मान है एक, तो यहाँ पे लिखेंगे एक अनुपात है पी बी का मान कितना है, पी बी का मान आया है दो और दो हो गया। यही फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका आंसर होगा। तो फ्रेंड्स ये सवाल आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप पिछले साल का 2019, 2020 और 2022 का पेपर लेके देखिएगा, ये तीनों साल ये क्वेश्चन एकदम सेम टू सेम यही क्वेश्चन पूछा गया है। तो संभावना है कि आपका 2023 में जो बोर्ड का एग्जाम होने वाला है, ठीक है, जो 2023 में बोर्ड का एग्जाम होने वाला है उसमें ये क्वेश्चन आने का 100% चांस है। तो फ्रेंड्स देखिए हो सकता है कि यहाँ पे आपका अंक बदल जाए, ठीक है, हो सकता है एक के जगह पे तीन या इस तरह बदल के दे दे, तीन संबंध एक दे दे या दो संबंध तीन, इस तरह दे सकता है। लेकिन ये क्वेश्चन आपका हंड्रेड परसेंटेज आपके बोर्ड के एग्जाम में आएगा। इस क्वेश्चन को आप एक से दो बार देख लीजिए, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में तीन से चार नंबर पक्का कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।